Hello friends, welcome to my channel. आज के video में आप न्यू डिजाइन की toran patti बनाना सीखेंगे। तो video अच्छा लगे तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए इस toran patti को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने चार कलर का ये उलन लिया है, टू प्लाई ऊन है और क्रोशिया हमारा टू एम एम है। तो सबसे पहले तो हम चैन बनाएंगे। एक चैन हमने ये बनाया, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह और ये लास्ट का सोलह। तो इसमें हमने सोलह चैन बनाया है। अब इसको हम बंद करेंगे इस तरीके से गोल करके। देखिए फर्स्ट वाले चैन में इसके अंदर देखिए हम क्रोशिया को डाल के और यहाँ से इस दोनों फंदों को हम बंद कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से बंद कर लेना है। अब इसके आगे हम फिर चैन बनाएंगे, एक, दो, तीन, तीन चैन बना के हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। धागे को हमें इस तरीके से देखिए क्रोशिया में लेना है और देखिए ये नीचे जो चैन है इसी चैन के अंदर से देखिए हम धागे को निकाल के डबल क्रोशिया बना रहे हैं। तो एक चैन ये दो हो गया, एक ही फंदे में से हमने दो बनाया। और फिर आगे देखिए फिर हम आगे वाला जो चैन है नेक्स्ट वाला, अब इसके फंदे में यहाँ से देखिए हम धागे को निकालेंगे इसके अंदर से, यहाँ से हमें धागे को निकाल के फिर डबल क्रोशिया बना लेना है। एक चैन में से हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इसमें हमने दो डबल क्रोशिया बना लिया है। और फिर इसके आगे नेक्स्ट वाले चैन में से देखिए यहाँ से भी हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। हर चैन के अंदर से हम दो दो डबल क्रोशिया बनाते हुए इसको पूरा गोल करेंगे। तो इसमें देखिए हमने दो बना लिया है। फिर आगे नेक्स्ट वाले चैन में फिर हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। हर चैन के फंदे में से हम दो दो डबल क्रोशिया बनाते हुए इसे गोल बना लेंगे।
ये लास्ट में भी देखिए हमने दो डबल क्रोशिया बना लिया है, ये गोल बन गया है। अब इसके बाद देखिए जहाँ से हमने बनाना स्टार्ट किया था, ये चैन हमने तीन बनाया था। अब इसी में देखिए हम इस तरीके से इसको बंद कर देंगे और धागे को हम कट कर देंगे। आगे इसी तरह का हम टिक्की और बना लेंगे। तो देखिए ये धागा हमने कट कर दिया है, गोल देखिए हमारा बन गया है। तो इसमें देखिए हमने बीस टिक्कियाँ बनाए हैं और इसमें भी हमने बीस टिक्की बनाए हैं। अब इन दोनों टिक्की को हम जोड़ेंगे सुई धागे से। सबसे पहले तो देखिए ये दोनों टिक्की को हमें उल्टा साइड कर लेना है, अंदर की साइड दोनों, ये देखिए उल्टा साइड मेरा रहेगा और बाहर की साइड दोनों सीधा रहेगा। तो सबसे पहले तो देखिए इस तरीके से हम यहाँ पे सुई को डाल के यहाँ पे नोट लगा लेंगे। इसको नोट लगा के अब इसको देखिए हम सिलेंगे। ये धागा जो है इसको हम इस तरीके से अंदर की साइड कर लेंगे और यहाँ पे हम इसको सिलते हुए आगे की तरफ जाएंगे। धागे को देखिए हम कट कर देंगे और यहाँ पे नोट लगा लेंगे। ये देखिए सुई से ही हम नोट लगा ले रहे हैं इस तरीके से। अब इसके आगे देखिए हम धागे को आगे की साइड कर लेंगे।
अब यहाँ से देखिए हम काउंट करेंगे जो डबल क्रोशिया हमने बनाया है। तो यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ये बारह। तो यहाँ पे देखिए इसके अंदर हमें सुई को इस तरीके से डाल लेना है। यहाँ धागे को निकाल लेंगे हम। अब दूसरी साइड भी हम काउंट करेंगे। यहाँ से देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ये बारह। अब यहाँ से भी देखिए हम सुई को यहाँ से निकाल लेंगे इसके अंदर से। ये देखिए दोनों बराबर है। अब इसको हम सिलेंगे। जैसे हमने फर्स्ट वाला सिला था बिल्कुल उसी तरीके से हम इसको भी सिल लेंगे। अब यहाँ पे देखिए धागे को हमें नोट लगा लेना है और आगे की साइड धागे को हम निकाल के कट कर देंगे। अब इसको हम देखिए इस तरीके से खोलेंगे। तो इस तरीके से देखिए हल्के हाथों से इसको हम दबाते हुए इस डिजाइन को थोड़ा सा बैठा लेंगे। ये देखिए दोनों साइड से। तो आगे इसी तरीके से हम दोनों कलर का टिक्की लेके सिल लेंगे। तो देखिए हमने ये सारे टिक्कियाँ सिल के इसको हमने बना लिया है। अब इसको हम जोड़ेंगे। ग्रीन कलर का देखिए धागा हमने ले लिया है। अब हम इसको बॉर्डर बनाएंगे। तो देखिए फर्स्ट वाले फंदे से पहले हम धागे को जोड़ेंगे, यहाँ पे टाइट कर लेंगे और यहाँ पे देखिए एक चेन बना के और आगे नेक्स्ट वाले फंदे में देखिए यहाँ से इसके अंदर से देखिए इस तरीके से मैं धागे को निकाल के और देखिए जो दो फंदा है क्रोशिया में इसको हमें एक कर लेना है इस तरीके से। देखिए फिर आगे हम एक चेन करके और देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में यहाँ से धागे को निकाल के और फिर इसके अंदर से निकाल लेंगे, फिर एक चेन करेंगे। यहाँ पे देखिए हर फंदे के अंदर से हमें धागे को निकालना है और ये दो फंदा जो है इसको एक कर लेना है। फिर आगे देखिए एक चेन बना के ये देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में से हम धागे को निकाल के इस तरीके से देखिए हमें बंद कर लेना है। फिर आगे एक चेन कर लेना है। इसी तरीके से हर फंदे में से हम इसको बंद करते हुए ये बॉर्डर बनाएंगे।
ये देखिए लास्ट का हमें एक फंदा छोड़ देना है। अब इसके आगे हम दूसरा टिक्की लेंगे। तो देखिए हमने ये दूसरा टिक्की ले लिया है और दोनों कलर से हम इसको बारी बारी से लगाएंगे। तो हम यहाँ पे देखिए अब दूसरा कलर हमने ऊपर की साइड कर लिया है। तो यहाँ पर भी हम एक फंदे को छोड़ के दूसरे फंदे में देखिए यहाँ पे यहाँ से हम धागे को निकाल के और इसको बंद कर लेंगे। इसके आगे फिर एक चैन बनाएंगे। नेक्स्ट वाले देखिए फंदे से धागे को निकाल के दो का एक कर लेना है, फिर एक चैन, फिर आगे फंदे से धागे को निकाल के दो का एक कर लेना है। इसी तरीके से हम इसमें आगे तक बना लेंगे। तो आगे हमें इसको बना लेना है। तो देखिए हमने ये दो बॉर्डर बना लिया है। अब इसको हम दूसरी टिक्की लेके इसमें जोड़ेंगे। यहाँ पे एक फंदा देखिए हमें छोड़ देना है। तो यहाँ पे देखिए ऊपर की साइड हमने ये दूसरा कलर ले लिया है। कलर भी यहाँ पे देखिए हम चेंज कर रहे हैं, एक ऊपर की साइड और एक नीचे की साइड। तो यहाँ पे देखिए एक फंदा में छोड़ के ये दूसरे वाले फंदे में देखिए यहाँ से धागे को निकाल के हमें बंद कर लेना है इस तरीके से। और फिर आगे एक चैन करके ये देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में से धागे को निकाल के हमें दो का एक कर लेना है। फिर एक चैन, हर फंदे के अंदर से हम धागे को निकाल के दो का एक करेंगे। तो इसी तरीके से ये बॉर्डर बनेगा। तो हम इसी तरीके से इन सब में टिक्की जोड़ के आगे तक बना लेंगे। तो देखिए हमने एक साइड का ये पूरा बना लिया है। ये टिक्की हमने इसमें जोड़ दिए हैं सब। टोटल इसमें बीस टिक्कियाँ बैठे हैं। तो इसको हम टर्न करना आपको बता दे रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए ये लास्ट तक हमने यहाँ पे फंदा नहीं छोड़ा है, लास्ट तक इसको बनाया है बॉर्डर को। और इसके आगे देखिए ये दूसरे कलर का जो टिक्की है, अब इसके अंदर देखिए यहाँ से धागे को निकाल के हम और इस तरीके से बंद कर लेंगे, फिर एक चैन करके। और देखिए नेक्स्ट वाले चैन में यहाँ से धागे को निकाल के और दो का एक कर लेना है, फिर एक चैन। हर फंदे के अंदर से देखिए धागे को हमें निकाल लेना है और दो का एक कर लेना है और एक चैन। तो इसी तरीके से हम इसमें ये पूरा आगे तक बना लेंगे।
तो इसको देखिए हम बना लेंगे यहाँ तक। तो यहाँ पे देखिए हमने इसको बना लिया है। तो जैसे हमने फर्स्ट वाले में टिक्की में जोड़ा था बिल्कुल उसी तरीके से हमें इसको जोड़ना है। एक फंदा देखिए छोड़ के ये दूसरे वाले टिक्की में देखिए एक फंदा में छोड़ के फिर आगे वाले फंदे में से यहाँ से देखिए धागे को निकाल के और इस तरीके से बंद कर लेना है। एक चैन, ये देखिए, फिर आगे वाले इसके फंदे में से धागे को निकाल के दो का एक कर लेना है। यहाँ पे देखिए एक चैन बना के फिर आगे वाले फंदे में से धागे को निकाल के ये दो का एक कर लेना है। तो जैसे हमने नीचे का ये बॉर्डर बनाया है बिल्कुल उसी तरीके से हम इसमें भी आगे बना लेंगे और जोड़ते हुए इसको जाना है। तो देखिए हमने इसमें दोनों साइड का एक बना लिया है। अब इसके बाद हम बीच का ये बॉर्डर बनाना बताएंगे। तो ऊपर वाले डिजाइन में देखिए हम येलो कलर से बॉर्डर बनाएंगे, जैसे हमने ग्रीन का बनाया है। तो यहाँ पे देखिए एक साइड का हमने येलो कलर से बॉर्डर बना लिया है, जैसे ग्रीन कलर से हमने इसको बनाया था, सेम डिजाइन है। यहाँ पे फंदा नहीं छोड़ना है। और देखिए नीचे का जो हमने टिक्की में फंदे छोड़े हैं यहाँ पर, इसमें देखिए इस तरीके से क्रोशिया को डाल लेना है और धागे को देखिए निकाल के हम इसको बंद कर लेंगे। अब ये देखिए जो दूसरा टिक्की है इसके अंदर से भी देखिए यहाँ से धागे को निकाल लेना है जो हमने फंदा छोड़ा था, और इसको भी हम बंद कर लेंगे इस तरीके से। और फिर आगे देखिए जो ऊपर का देखिए डिजाइन है इसमें देखिए फर्स्ट वाले फंदे से यहाँ से देखिए हम धागे को निकालेंगे और इसको बंद कर लेंगे। अब इसके आगे देखिए एक चैन बनाएंगे और आगे देखिए फंदे में से धागे को निकाल के ये दो का एक कर लेना है, फिर एक चैन। हर फंदे के अंदर से हम धागे को निकाल के ये दो का एक करेंगे। एक चैन करके देखिए फंदे में से धागे को निकाल के हम दो का एक कर ले रहे हैं। तो इसी तरीके से हम ये आगे तक बना लेंगे। हर फंदे के अंदर से हमें धागे को निकाल के दो का एक कर लेना है।
ये देखिए लास्ट तक बन गया है। नीचे वाले जो डिजाइन में देखिए हमने फंदे छोड़े थे, इसमें से देखिए हम धागे को निकाल के और इसको बंद कर लेंगे। और ये देखिए आगे जो दूसरा टिक्की है इसमें देखिए भी हमने फंदे छोड़े थे, इसमें भी हम निकाल के इसको बंद करके इसके ऊपर वाले डिजाइन में देखिए यहाँ से धागे को निकाल के और दो का एक कर लेना है, एक चैन, फिर आगे फंदे में से धागे को निकाल के दो का एक कर लेना है। इसी तरीके से इसको हम बनाएंगे। तो देखिए हमने जो ये जोड़ना बताया है तो दोनों साइड से इसी तरीके से जोड़ना है, तो आगे हम बना लेंगे। तो हमने देखिए दोनों साइड का ये बना लिया है। ये toran patti हमारा बनके तैयार हो गया है। तो बहुत ही सिंपल, आसान और देखने में तो बहुत ही खूबसूरत। तो video अच्छा लगे तो video को लाइक करें, शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन बटन को भी ऑन कर दें ताकि जब भी मैं कोई video अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। अगर video अच्छा लगा है तो कमेंट में बताना। फिर मिलती हूँ किसी नए डिजाइन में। Thank you.